दोस्तो ये जो हमारे हाथ में फोन देख रहे हैं वो अभी भी हमारे घार में इस्तमाल किया आता है बिल्कुल सही सलामत करनिशन में जमाना जो है इतनी फास्टली ग्रो किया है खासकर के स्मार्टफोन इस्ट्री की आपके सामनी जल्द ही आने वाला है फोल्डेबल स्मार्टफोन जिया हम बात कर रहे हैं सैमसंग गलेक्सी फोल्ड की दोस्तों बहुत सारे लोगों ने ये कलपना भी नहीं किया था कि 2019 में आपको सैमसंग का गलेक्सी फोल्ड देखने को मिल जाएगा सक्सेस्फुली इसका सैमसंग ने टेस्ट किया लॉंच दिखाया और इसके बाद अब यूट्यूबर्स या फिर स्मार्टफोन रिवीवर् अब रिव्यू में जो कुछ भी निकले वो बात में बात करेंगे हैं पहले हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं इसकी फीचर्स के बारे में इस पे स्पेसिकेशन के बारे में ये फोन इस तरीके के आपको गुष्ट दिखता है और ये फोल्ड होता है अगर जब ये फोन बंद का 855 प्रोशेसर है आपको इसके अंदर 12GB का रैम दिया गया है और 512GB का इंटर्नल मेमोरी दिया गया है उसके साथ इस फोन में छे कैमरे दिये गये हैं छे कैमरे कुछ अंदर है कुछ बाहर की तरफ है औभिश्री बात है होनी ही पड़ेंगे कुछ कैमरे इसके 12MP के आपको मिल जाएंगे तो बैटरी क्योंकि बड़ी चीज है तो बैटरी भी ऑबिश्री बात है कि बड़ी होनी चाहिए तभी बैक अप देगा तो आपको मिलता है इसमें 4,380 mAh की बैटरी जो की इसके फोल्ड के दोनों हिस्से में आपको मिलता है और कीमत की बात करेंगे तो इसके कीमत जो है 1980 डॉलर यूएस में है इंडिया में होफ़िली इसकी कीमत जो है 140,000 के आसपस होने वाली है लेकिन ये क्या सब कुछ तो ठीक था जब लॉंच इवेंट में वहाँ पे सैमसंग वालों ने उसे लॉंच करके देखा सब कुछ ठीक लगा लेकिन जब इन इवाइस ब्लिंक कर लगा एक साइड एक साइड ब्लैक हो गया तो बड़ा अजीब की बात है साथ ये सभी सेट्स में पाया गया कि जब फोल्ड करते हैं आप इससे तो क्रीज पढ़ जाती है बीच में जो की बड़ा और लगता है इतने महेंगे फोन खरीबने के बाद क् हमने कहा था कि इस पे एक प्रोडेक्टिव फिल्म लगा हुआ है उस लेयर को नहीं उखाड़ना है बहुत सारे लोग जो है इसे उखाड़े हैं इस वज़े से ये करना ऐसा हुआ है सेफटी के हिसाब से इसे दिया गया था जो कि नहीं उखाड़ना था ये आप देख सकत यहां पर इसके अलावा सैमसंग के तरफ से ये भी कहा गया है कि इसको रिव्यूर्स या मार्केट में लाने से पहले हमने इसे टेस्ट किया है रोबोट के दुवारा टू हंड्रेड थाउजन टाइम्स फोल्ड करके इसे फोल्ड करके कुछ भी नहीं हुआ है तो डेफिन लेवल फोन का फर्स्ट जेनरेशन है यह बीटा टेस्टिंग में दिया गया है इसलिए इसमें खामिया होनी कुछ ने कुछ बिलकुल जरूरी है मसीनी और रोबिटिक जगह पे चेक करना और फिजिकल हैंड में चेक करना अलग बाते होती यह फोन ना तो डस्ट प्रूफ है ना तो वाटर्प्रूफ है और बहुत सारी चीज़े जो है जो कि एक बहुत चुई मुई की तरह फूल का है तो इसे बहुत ध्यान से इस्तमाल करना पड़ता है बहुत संभाल करना पड़ता है इतना महेंगा फोन होने के बावजूद भी तो उन लोग कहना है कि आप थ से छे माईने एक साल दो साल तो यूज कर सकें फाइनली मेरा भी अपीनिन यहीं है कि अगर आप इस फोन को पर्चेस करने के लिए बहुत ज्यादा साइटेड है बहुत ज्यादा खुश है तो थोड़ा सा पेसेंस रखिए क्योंकि बड़े बड़े एक्सपीरियंस यूट आप पर्चेस कीजेगा उमीद करते हैं आप वीडियो अच्छा लगा वीडियो साथ प्लीज लाइक कीजेगा आपने दोसरे सेर्ट क्या है और चाल पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूल गया थांक्स वर्फाजी गाइस बबाए